नमस्कार मैं हूँ सौरब दिवेदी और आप देख रहे हैं दिललन टॉप डॉट कॉम हिंदुस्तान से हमें सबसे बड़ी शिकायत ये है कि इसमें अंद्विश्वास बहुत हैं एक और जब आदमी मंगल ग्रह पर पहुँचने की तैयारी कर रहा है हमारे महान मुल्क में अभी भी मंगल ग्रह को भारी बता कर कई मूर्खताएं की जाती हैं हमें बताया जाता है कि इसके शमन के लिए बर्गत के पेड़ से ब्याह कर लिया जाए सवाल बर्गत के पेड़ से अब थोड़ा आगे पहुँच चुका है क्योंकि अब पेड़ की जगे कुटिया से शादी करवाए जाने का मामला सामने आया है यह मामला है जमशेदपुर के मोहलडी गाओं का यहां के चार साल के बच्चे अनिलकी एक कुटिया से तांतरिक और उजहाओं की सलापर शादी करवा दी गई शादी का वीडियो देखिए फिर आगे की कहानी बताता हूँ इस्थानी पत्रकारों की माने तो अनिल की मा सरस्वती परेशान थी क्योंकि अनिल की तबियत बहुत खराब रहती थी जब उसने जाड़फूक वालों से पूछा तो कहा गया कि प्रितात्माओं का साया है और इसे दूर करने का एकलोता उपाय है कि कुटिया को वर्माला पहनाई जाए और उसकी मांग में सिंदूर भरा जाए लेकिन मामला सिर्फ बच्चे की सेहत तक सीमित नहीं है जारकन के इस इलाके में ये मानिता है कि यदि किसी बच्चे का पहला दात उपरी मसूडे पे आता है तो इसकी वज़े प्रितात्माओं का साया होता है और ये साया सिर्फ बच्चे या उसके परिवार तक महदूद नहीं रहता बलकि इसका प्रकोप पूरे गाउं में होत है और इसलिए इसका जल्द से जल्द निवारण जरूरी है पत्रकारता में हमें एक सबक सिखाया जाता है कि खबर तब है जब इनसान कुत्ते को काटे क्योंकि ये अजीब चीज़ है इसलिए ललन टॉप में एक सेक्शन भी है भौचक लेकिन जब इस तरीके की भौचक क से लड़ने की वो किसी भी जर्ये आपके भीतर आपके आसपास प्रवेश कर सकता है काबिद हो सकता है तरक का एक नया नाम दीललनटॉप.com जिसके साथ आप लगातार बने हुए है कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए कि भारत को अपनी इस किस्म की जड़ मानिताओं से मुक्ती कैसे मिल सकती है अगर आप फेस्बुक पे ये वीडियो देख रहे हैं और आपको ललनटॉप की पत्रकारता पसंद आती है तो हमारे पेज को लाइक करिए इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों को टैक करिए जो आपको अंद विश्वासी लगते हैं और उ करिए